ना समोसे, ना कचौड़ी। आज हम बचे हुए चावलों से एकदम टेस्टी, क्रिस्पी और चटपटे रोल बनाएँगे। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखना दोस्तों, फिर आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। और ये कितने क्रिस्पी बने हैं, आप इसकी आवाज़ सुनिए।
लीजिए तो आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं ना, कितने क्रिस्पी हमारे नाश्ता बना।
देखा आपने कितने क्रिस्पी हैं, खा के बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। और समोसे कचौड़ी भी आपको इसके आगे फीके लगेंगे।
इस तरह।
तो फिर चलिए शुरू करते हैं। सभी को नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपकी अपनी Kitchen Shala में। यहाँ मैंने ये चावल लिए हैं, ये बचे हुए चावल हैं। जब भी घर में चावल बनाते हैं तो एक दो कटोरी चावल बच ही जाते हैं दोस्तों। ये भी एक बड़े साइज़ की कटोरी है, तो इसको हम एक बड़े बाउल में डाल लेते हैं। और इसमें हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे और थोड़ा ये हरा धनिया डाल देंगे, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और कुछ मसाले डाल लेते हैं। आधा चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। अगर आपके चावलों में पहले ही नमक डला हुआ है तो आप कम नमक डाल लें। थोड़ी एक चौथाई चम्मच हम इसमें हल्दी डालेंगे, आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच मैं इसमें ये पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ। पाव भाजी मसाला इसे इतना टेस्टी बना देगा कि आपको ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। थोड़ा इसमें ये मिक्स हर्ब डाल देते हैं एक चम्मच। और अगर आपको ज़्यादा चटपटा पसंद है तो आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल लीजिए या फिर लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। इसमें एक चम्मच घी डाल के और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मैश कर लेंगे। जो चावल है ना, मैश करने से वो भी टूट जाएँगे, मिक्स हो जाएँगे। इसको इतना मैश करना है कि हाथ से दबा के देखें तो ये बंदने लग जाए। ये एक ही मिनट का काम है, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। तो इस तरह से आप इसे बांध के देख लीजिए। अब हाथों को साफ कर लेते हैं और हाथ साफ करने के बाद हम घी लगा के हाथों को चिकना कर लेंगे और थोड़ा पोर्शन लेंगे और इसको एक शेप दे लेंगे। मैं इसको सिलेंड्रिकल शेप में बना रही हूँ। इस तरह गोल गोल घुमाएंगे और साइड से भी हाथ से दबा के एक अच्छी इसको शेप दे देंगे हम। और ये देखिए इस तरह से ये रोल बन के तैयार हो जाएगा। इसको इस प्लेट में रख देती हूँ। एक और बना के दिखाती हूँ। थोड़ा पोर्शन लेंगे और हाथ से इस तरह बंद करेंगे, इसे दबाएंगे और गोल गोल घुमा के किनारों से भी बंद कर देंगे और इस तरह की ये शेप हम बना लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, ये दस रोल बन के हमारे तैयार हुए हैं। अब एक बर्तन लेंगे बड़ा और इसमें तीन चार चम्मच मैदा डालेंगे। मैदे की जगह आप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं।
और इसमें थोड़ा पानी डाल के इसका एक घोल बना लेंगे। ये हम स्लरी बना रहे हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के घोलिएगा, एकदम ज़्यादा पानी मत डालिएगा। लेकिन इसका हम एक पतला घोल बनाएंगे। ये देखिए इस तरह का बना लीजिए, बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बिल्कुल ज़्यादा पानी जैसा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरह का घोल आपने बना लेना है। और ये देखिए ये मैंने ब्रेड लिए हैं, तो हमारे दस रोल बने हैं, तो दस हम ब्रेड लेंगे और इनके हम किनारे काट लेंगे। आप चाहें तो इस तरह कैंची से भी काट सकते हैं या फिर आप तीन चार इस तरह लाइन में रखिए ऊपर नीचे और चाकू से साइड से किनारे हटा दीजिए। इस तरह करते हैं तो भी जल्दी काम हो जाता है, या फिर कैंची से भी काट सकते हैं, जैसी आपको सुविधा लगे उस तरह आप कर लीजिए। और ये देखिए इनके मैंने किनारे हटा दिए हैं, सभी के हटा दिए हैं पूरे दस ब्रेड के। और ये जो किनारे बचे हैं ना, इनसे हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। इनसे हम ब्रेड क्रम्स बनाएंगे, उसका भी हम बाद में यूज करेंगे। अब एक ब्रेड लेंगे और इसको हम बेल लेंगे। जिस तरह रोटी बेलते हैं ना, उसी तरह बेल लेंगे। बेलने का फ़ायदा ये है, एक तो इसका साइज बढ़ जाएगा और दूसरा जब हम इसे रोल करेंगे तो ये टूटेगा नहीं, और तीसरा ये ज़्यादा तेल नहीं सोख करेगा। इसके कई फ़ायदे हैं। तो इसको इस तरह से हम बेल लेंगे और बेलने के बाद जो हमने ये स्लरी बनाई है इसके किनारों पर लगा देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। और ये देखिए किनारों पे मैंने इस तरह से स्लरी लगा दी है। तो अब हम एक रोल लेंगे और यहाँ किनारे पर रखेंगे और इसको इस तरह से गोल घुमा देंगे। ये रोल हमारा इस तरह बन जाएगा। अगर आपको लगे कहीं से अच्छा नहीं चिपका है तो और स्लरी लगा दीजिए और अच्छे से इसका प्रबंध कर दीजिए ताकि ये बाद में खुले ना। खुल गया तो फिर ये परेशानी कर देगा। तो अच्छे से आप इसको चिपका लीजिए। और इसी तरह हम सारे बनाएंगे। एक और बना के दिखा देती हूँ। आपने ब्रेड को इस तरह से बेल लेना है और फिर इसके किनारों पर ये स्लरी लगा देंगे। एक रोल इसके किनारे पर रखेंगे और इसको इस तरह से गोल घुमा देंगे और अच्छे से इसको चिपका देंगे। अगर आपको लगे ब्रेड छोटा है तो आप इस रोल को पतला करके लंबा कर लीजिए, फिर आपके आसानी से हो जाएंगे। मैंने भी दबा के थोड़ा लंबा कर लिया है ताकि अंदर पूरे में ये जो मसाला बना है वो पूरे में फैल जाए। और इस तरह से ये देखिए हमने ये दस रोल बना के तैयार कर लिए हैं। अब ये जो स्लरी है दोस्तों ये थोड़ी गाढ़ी लग रही है मुझे, तो इसमें दो चम्मच पानी डाल के और इसको मिक्स कर लेते हैं, थोड़ी पतली कर लेते हैं। और अगर आपकी स्लरी कम रह जाए तो इसमें अपना और मैदा मिला लीजिए और इसका क्वांटिटी इसकी बढ़ा लीजिए। तो तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है पैन में। तो अब हम क्या करेंगे, एक रोल लेंगे और इस स्लरी में डुबोएंगे और ये जो ब्रेड क्रम्स है इसमें इसको लपेट देंगे ताकि ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर कोट हो जाए अच्छे से। और इसको हम गरम गरम तेल में डाल देंगे।
डाल देंगे।
जितने भी आपके पैन में आए, दो, तीन, चार, इसी तरह स्लरी में लपेटिए और ब्रेड क्रम्स लपेट दीजिए और गरम तेल में इसको डाल दीजिए। ये देखिए मैंने तीन डाले हैं तो मेरे पैन में तीन ही आए हैं। इनको हम घुमा घुमा के सभी साइड से ब्राउन होने तक पकाएंगे। और अच्छे से चिपकाने का फ़ायदा देखिए दोस्तों, एक भी रोल हमारा खुला नहीं है। और जब भी घर में चावल बच जाए ना दोस्तों, ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनी है ये वाली रेसिपी। और मैं आपको याद दिला दूं, अगर आपको ये आज की रेसिपी पसंद आई हो ना तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये देखिए इनका ब्राउन कलर हो गया है, तो अब हम इनको निकाल लेते हैं, एक छलनी में निकाल लेते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो नीचे पैन में चला जाएगा। और देख रहे हैं ना आप कितने बढ़िया रोल हमारे बन के तैयार हुए हैं। इसी तरह हम दूसरे बैच के भी बना लेंगे। सारे रोल हम इसी तरह बना के तैयार करेंगे, स्लरी में डुबोएंगे और ऊपर से ब्रेड क्रम्स में कोट कर देंगे और गरम तेल में डाल देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। एकदम हाई फ्लेम पे नहीं पकाना, मीडियम फ्लेम पे आप इसे पकाइए। और ये देखिए मैंने दूसरे बैच के भी ये तैयार कर लिए हैं, तो इनको भी अब एक छलनी में निकालेंगे, जो तेल होगा वो टपक जाएगा। और ये देखिए दोस्तों कितने क्रिस्पी रोल हमारे बन के तैयार हुए हैं। ये हमने सारे दस रोल बना लिए हैं दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट हैं और इतने क्रिस्पी हैं, आप इसकी आवाज़ सुनिए। और आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं ना, क्रिस्पी हैं।
ऐसे रगड़ने से ही पता लग रहा है ये कितने कितने क्रिस्पी हमारे इस तरह।
और एक मैं आपको काट के भी दिखाती हूँ, अंदर से देखिए कितने ज़बरदस्त बने हैं। आप इसे सॉस के साथ खाइए या ग्रीन चटनी के साथ, जैसे भी आपको अच्छा लगे। बहुत ही मज़ेदार आज की रेसिपी है। पसंद आई हो तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.